जिंदगी के इस रण में खुद ही कृष्ण और खुद ही अर्जुन बनना पड़ता है और रोज अपना ही सारथी बनकर के जीवन की महाभारत से लड़ना पड़ता है। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और aaj ka rashifal यानी कि 6 February के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 6 February 2021 को शनिवार है। आज के विशेष उपाय में देवी देवता का शारीरिक रंग कौन सा होता है इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत 2077 का माघ कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज तिथि नवमी है, सुबह आठ बजकर के तेरह मिनट तक, उसके बाद में दसवीं आरंभ हो जाएगी और अगले दिन एकादशी होगी। अर्थात आज के दिन नवमी और दसवीं दोनों ही देखनी पड़ेगी क्योंकि दसवीं तिथि क्षय है। नक्षत्र अनुराधा नक्षत्र है, शाम को पांच बजकर के सत्रह मिनट तक, उसके बाद में ज्येष्ठा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा और आज चंद्रमा वृश्चिक राशि में ही रहेंगे। अब बात करते हैं राहु काल की। आज प्रातः नौ बजे से लगा करके दस बजकर के तीस मिनट तक राहु काल रहेगा और राहु काल में प्राय कोई शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है। लेकिन शुभ चौगड़ा मुहूर्त जो मैं बता रहा हूं उसमें सारे शुभ कार्यों का आरंभ किया जा सकता है। वह समय है दोपहर के दो बजकर के चौपन मिनट से लगा करके शाम के पाँच बजकर के चौपन मिनट तक, अर्थात एग्जैक्ट आपको तीन घंटे का टाइम मिलेगा। अब बात करते हैं यात्रा मुहूर्त की। आज के दिन उत्तर दिशा में यात्रा करना शुभ रहेगा, वहीं पूर्व दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा, तो ऐसी स्थिति में पूर्व दिशा में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन यदि बहुत ज़्यादा जरूरी है, आवश्यक है, तो फिर उड़द का उपयोग करके आप यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। यह दिशा शूल का परिहार हुआ, उपचार हुआ। अब बात करते हैं आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में रोचक महापुरुष योग, आश्रय योग, पर्वत योग, वसुमती योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग और नीच भंग राजयोग का साथ मिलेगा। जितने ज़्यादा शुभ योग, जितने ज़्यादा महायोग, जितने ज़्यादा राजयोग, उतना ही शानदार आपका जीवन रहेगा। एक्सेप्शनल केस को छोड़ दिया जाए तो 99.9% जिसकी कुंडली में बहुत ज़्यादा शुभ योग होंगे, राजयोग होंगे, वो व्यक्ति इस समाज को दिशा देने वाला अर्थात अपर कास्ट लाइफ जीता ही है।
ऐसी स्थिति में यदि आप अपनी राजयोग की कुंडली बना करके देखना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में कितने राजयोग है, कितने शुभ योग है, कितने महायोग है और उन योगों का आपकी लाइफ पर क्या फ़र्क पड़ने वाला है या उसका क्या फल मिलने वाला है, तो आप अपनी राजयोग की कुंडली बनवा सकते हैं। स्क्रीन पर दिए हुए जो नंबर है उस पर संपर्क करके आपको अपने घर बैठे हुए आपकी राजयोग की कुंडली मिल पाएगी। आइए अब बात करें लाख रुपए की। अगर आप डाइनिंग टेबल पर या कोई टेबल कुर्सी पर बैठ करके खाना खा रहे हैं तो कभी भी पैरों को झुलाना नहीं चाहिए, पैरों को हिलाना नहीं चाहिए। ऐसा करने से एक प्रकार का कुलक्षण माना जाता है, अपशकुन माना जाता है। और हमारे बुजुर्गों का ऐसा कहना है कि इससे अन्न का अपमान होता है और मान्यता ऐसी है कि घर में नेगेटिव शक्तियों का या ये बोल सकते हैं क्लेश का वास होने लगता है। तो ऐसी स्थिति में यह जो आदत है उस आदत को जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी ठीक कर दीजिए। लोगों की आदत होती है, हाथ में पेन होता है उसको पेन को हिलाते रहते हैं, पाँव को ऐसे टकराते रहते हैं और या फिर उंगलियां हिलाते रहते हैं। ये सब की सब बॉडी लैंग्वेज में होती है। जिस व्यक्ति के अंदर कॉन्फिडेंस कम होता है वो व्यक्ति ऐसी हरकतें करता है। तो आप सामने वालों को क्यों बताएं कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी है, आप स्ट्रांग बने रहिए। बहुत छोटी सी बात है, लेकिन आप अपनी ज़िंदगी में अपना करके इससे और अच्छी अपनी पर्सनैलिटी प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब आरंभ करते हैं aaj ka rashifal 6 February 2021 के लिए। आरंभ करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ फल तो नहीं देता है और यों भी नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% नेगेटिव और 33% ही सपोर्ट देने लायक बनाता है। ऐसी स्थिति में आपको सावधान ज़्यादा रहना पड़ेगा। और ये चंद्रमा नीच राशि का चंद्रमा है, सुख भाव का अधिपति है और वो नेगेटिव भाव में, इसलिए सुख का नाश करेगा, सुख में कमी देगा। राशि से फर्स्ट हाउस में मंगल आपको गुस्सा देगा या ये बोल सकते हैं जोश देगा, जुनून देगा, लड़ाई झगड़े में आप प्रवृत्त जल्दी होंगे या ये बोल सकते हैं बहुत तेज़ी से रिएक्ट करेंगे, जो कि सही नहीं है, अच्छा नहीं है। हालांकि ये मंगल रोचक महापुरुष योग भी देता है। राशि से टेंथ हाउस में शनि सस महापुरुष योग का साथ भी देता है। इन सभी के बावजूद भी आज आप झुंझलाहट में रहेंगे, इरिटेशन में रहेंगे, आकस्मिक आपदाएं या विपत्तियां या आपके ऊपर झूठे इल्जाम लगाए जा सकते हैं। आप कानूनी मामलों से परेशान हो सकते हैं या उनका आपको सामना करना पड़ सकता है। घर परिवार में भी, चाहे वो पेरेंट्स के साथ में हो या अपने जीवन साथी के साथ में हो, मतभेद उभर कर आएंगे, उनकी कोई बात आपको पसंद नहीं आएगी और फिर उसकी वजह से आप रिएक्ट करेंगे, हाइपर हो जाएंगे, नेगेटिविटी वाली स्थिति आ जाएगी।
आज के दिन खाने पीने से संबंधित आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहना पड़ेगा, अन्यथा आप दस्त या बवासीर का सामना कर सकते हैं, उससे आपको सावधान रहना चाहिए। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। राशि से सेवंथ हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है, ये बहुत ज़्यादा सुखद स्थिति वाली स्थिति है, या ये चंद्रमा बहुत शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार भी शेम तारा, कल्याणकारी तारा का सात और अष्टक में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। आज के दिन सौदेबाजी में, एजेंसी में काम करने वाले लोगों को या फिर जो लोग भी गवर्नमेंट एजेंसी से संबंधित कामकाज करते हैं या जो लेन देन के स्थिति में हैं, उन लोगों को आज जानकारी वसात या कोई टिप मिल जाने से बहुत अच्छे ढंग से डील होगी या बहुत ज़्यादा कमाई का मौका मिलेगा। रिसोर्सेज जो डेवलप किए हुए हैं उनसे भी गेन होगा या फिर ये बोल सकते हैं कि नए नए रिसोर्सेज से आज गेन करने का मौका मिलेगा। वाहन का सुख या अच्छी पोस्ट पर जाने के लिए कोई उनको लॉबिंग करना, सुखी दाम्पत्य जीवन, संतुष्टि, अच्छा खाना पीना और पहनने से आप अपने आप को बहुत कंफर्टेबल महसूस करेंगे, सुखी महसूस करेंगे, या आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। जो आज यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए स्थितियां बहुत सुखद हैं, उनकी यात्रा भी सफल होगी, उद्देश्य पूरा होगा। सप्तम भाव का चंद्रमा गृहस्थ सुख में, दाम्पत्य सुख में आपको संतुष्ट रखता है और साथ ही साथ साझेदारी के काम में आज आप बहुत ज़्यादा अच्छे ढंग से कमा पाएंगे, डील कर पाएंगे। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा धन संपत्ति भाव का अधिपति होकर के रोग भाव में संबंध जोड़ रहा है, अपने से त्रिकोण भाव में है। अर्थात जो चंद्रमा की मूल राशि कर्क राशि, वहां से वो पंचम भाव में है, अर्थात अष्टम भाव जो होता है या वृश्चिक राशि जो होती है वो उसकी त्रिकोण राशि होती है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत्ति तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देता है। लगभग सारे प्रयास आपके सफल होंगे, चाहे वो फाइनेंशियल गेन की स्थिति हो और चाहे वो विरोधियों को परास्त करना हो, चाहे वो हेल्थ प्रॉब्लम के लिए कोई डॉक्टर से मिलना हो, आज भाग्य आपका साथ देगा और साथ ही साथ आपके यश में, आपके नेम फेम में, आपके सर्कल में इंप्रूवमेंट आएगा। जो यंगस्टर्स हैं, जो युवा लोग हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो अपने फ्रेंड के साथ में अच्छा टाइम पीरियड स्पेंड करेंगे और जो विवाहित दंपति है वो सांसारिक सुख, सुखी पारिवारिक जीवन, इन सब का आनंद लेंगे। और जो आज यात्रा पर है उनके लिए सुविधापूर्ण यात्रा है या उसका यात्रा में आपको सफलता दिखाई देगी। स्टूडेंट के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। हाउसवाइफ के लिए आज का दिन यश का है, सम्मान का है, प्रतिष्ठा का है।
आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है, बहुत ज़्यादा शुभ रिजल्ट नहीं देता है। सिर्फ और सिर्फ जो मेंटल एक्टिविटीज़ वाले लोग हैं, जो प्लानिंग में आईटी सेक्टर में या प्रोफेशनल्स हैं, कंप्यूटर वाले हैं, सॉफ्टवेयर वाले हैं, उन लोगों के लिए चंद्रमा फिर भी सही माना जाता है, शुभ माना जाता है। लेकिन यही चंद्रमा जुए के लिए, सट्टे के लिए, स्पेकुलेशन के लिए, फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए अच्छा नहीं माना जाता। और साथ ही साथ जो रिलेशनशिप में, प्रेम प्रसंगों में है या बहुत गहरी मित्रता के चलते मोह जाल में फंस करके दुर्भावना वसित आप मिलना चाहते हैं, ऐसी स्थिति में आपके साथ में नेगेटिविटी हो सकती है, बदनाम हो सकते हैं और या फिर आप किसी साजिश का शिकार हो सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। राशि से पांचवा चंद्रमा और वो भी केतु के साथ में ग्रहण योग गठित कर रहा है। ऐसी स्थिति में संतान के साथ में या संतान की बीमारी से लेकर के को, कोई दुविधा हो सकती है, कोई परेशानी हो सकती है और या फिर आप अपने पेट के रोगों को लेकर के परेशान हो सकते हैं। स्पेशली जो महिलाएं गर्भवती है उनको आज बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए और साथ ही साथ आज जो यात्राओं पर है उनको भी अपने सामान की ज़्यादा देखभाल करनी चाहिए, क्योंकि आज का दिन यात्राओं में असुविधाएं ज़्यादा मिलेगी या कष्ट ज़्यादा मिल सकते हैं। फिजूल खर्ची ज़्यादा हो सकती है, लेकिन उसके बावजूद भी जो भी व्यवधान आएंगे, जो भी ऑब्स्टिकल्स आएंगे, वो आप अपने दिमागी घोड़े दौड़ा करके अपनी प्लानिंग से, अपने आइडिया से उन सब का समाधान भी निकाल पाएंगे। इसलिए काम आपका कोई रुकने वाले नहीं है, लेकिन मेंटली आप संतुष्ट नहीं रहने वाले हैं। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ फल नहीं देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार भी प्रत्यारी तारा का साथ शुभ नहीं है। अष्टक वर्ग में 25 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% नेगेटिव और 33% ही सपोर्ट करेगा। ऐसी स्थिति में आज के दिन अपने ऊपर कंट्रोल ज़्यादा रखना पड़ेगा, सावधान ज़्यादा रहना पड़ेगा, फूंक फूंक के कदम उठाने पड़ेंगे, तभी यह दिन सुरक्षित निकल सकता है और नहीं तो फिर नुकसान हो जाने के बाद में सिर्फ पश्चाताप के अलावा कोई भी आपके पास तरीका नहीं बचता है। ऐसी स्थिति में आज पारिवारिक अशांति, घर परिवार में कोई नुकसान, सामान का नुकसान या कोई सामान चोरी हो जाना, खो जाना या आप खुद रख करके भूल जाएं उससे परेशानी, ये सारी चीज़ें आज हो सकती हैं या इनमें से कुछ चीज़ें हो सकती हैं। अपने पेरेंट के साथ में या घर के बुजुर्गों के साथ में व्यर्थ में बहसबाजी हो सकती है। वो झुकने को तैयार नहीं, क्योंकि जो भी वृद्ध व्यक्ति है वो एक ही स्थिति पे अड़ा रहता है कि मैंने तो ज़िंदगी निकाल दी, मैं अपने प्रिंसिपल्स जो भी है उनको मोल्ड नहीं करूंगा और जो स्थिति है उस पर ही अड़ा रहूंगा। जो झुकना है, जो मोल्ड होना है, जो आपको बैक जाना है, अपने डिसीजंस वापस लेना है, वो सब युवा पीढ़ी ही कर सकती है, जो बुजुर्ग हैं वो नहीं करेंगे। ऐसी स्थिति में आपको बीच का रास्ता अपनाना पड़ेगा, क्योंकि जनरेशन गैप यहाँ आपको प्रॉब्लम देगा।
राशि से फोर्थ चंद्रमा जब भी होता है, परिवार वालों के साथ में, अपने खानदान वालों के साथ में जब भी बात करें, बहुत सोच समझ करके बात करें, बहुत ही माइल्ड तरीके से बात करें, क्योंकि यहाँ पर आपका थोड़ा सा भी हाइपर होना या थोड़ा सा भी सेल्फिश होना उन लोगों को पसंद नहीं आएगा और वो अपनी डफली अपना राग वाली स्थिति अपनाएंगे। जो भी रिलेशनशिप में है उनके लिए आज संदेह की गुंजाइश है, अर्थात आपको जहाँ तक संभव हो मिलने से बचना चाहिए। राशि से फोर्थ हाउस का चंद्रमा छाती में दर्द या पेट की गड़बड़ी दे सकता है, माताजी के साथ में आर्ग्यूमेंट हो सकता है या माताजी की सेहत को लेकर के परेशानियां हो सकती है। और जो जॉब में है उन लोगों के लिए या मजदूर वर्ग है या जिनके पास में नौकरी नहीं है उनके लिए आज परेशानियां अपमानित करने वाली है, स्थिति ज़्यादा वीक है। उनको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना चाहिए और एफर्ट निरंतर करते रहना चाहिए। आज का लकी कलर है ग्रे कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ फल ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार भी संपत्ति तारा का सात और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट, ये कॉम्बिनेशन आपको हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव चंद्रमा का फल देंगे। और ये चंद्रमा लाभ भाव का अधिपति है, गेन का अधिपति होकर के पराक्रम से संबंध जोड़ रहा है। तो ऐसी स्थिति में आपके अपने एफर्ट से गेन भी मिलेगा, एप्रिसिएशन भी मिलेगा, नेम फेम भी बढ़ेगा। आज के दिन राशि से एट्थ हाउस में चंद्रमा विराजमान है और चंद्रमा और मंगल का दृष्टि संबंध हो रहा है, इसको लक्ष्मी योग बोला जाता है। धन और संपत्ति, प्रॉपर्टी या इन्वेस्टमेंट से आज गेन हो सकता है। जान पहचान के क्षेत्र में नई नई जान पहचान का दायरा बढ़ सकता है या आप अपने कामकाज के लिए नए संपर्क तलाश सकते हैं, कोई जान पहचान का दायरा बढ़ा सकते हैं या नए लोगों के लिए आप कोई उनको लॉबिंग कर सकते हैं, उनको टारगेट बना करके बात करने के लिए बाध्य कर सकते हैं। आज का दिन जो भी प्रॉब्लम है, जो भी विवाद है, उनको सुलझाने के लिए बहुत सही है। आज आपका एनर्जी लेवल, फिटनेस लेवल बहुत शानदार रहेगा, शत्रुओं पर विजय हासिल होगी और साथ ही साथ आज आपका कॉन्फिडेंस बहुत शानदार रहेगा। घर और घर के बाहर दोनों तरफ आप बहुत खुश रहेंगे, आनंदित रहेंगे, कॉन्फिडेंट रहेंगे। और आज बहुत से लोग भावुकतावश अट्रैक्शन में आकर के दोस्ती कबूल करेंगे या दोस्ती अपनाएंगे। आज का लकी कलर है ऑरेंज कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का साथ मिल रहा है। अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट है। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को सेवेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिव और ट्वेंटी फाइव परसेंट वीकनेस की तरफ ले जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में ज़्यादा एफर्ट करके, ज़्यादा काम करके इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट भी बनाया जा सकता है। ये आपके ऊपर लगता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है।
आज के दिन नए उद्यमों में, नए प्रयास में, नए प्रोजेक्ट में, नए काम में, नई दुकानदारी में या नई कोई प्लानिंग में आपको आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा, बहुत तेज़ी से आपको सक्सेस भी मिलेगी, लेकिन बीच-बीच में आपको हर्डल्स भी आएंगी या ये बोल सकते हैं स्पीड ब्रेकर का सामना भी करना पड़ेगा। उलझन, वृश्चिक राशि का चंद्रमा इमोशनल बनाता है, सेंसिटिव बनाता है, ट्रांसपेरेंट बनाता है, काइंड हार्टेड बनाता है और बहुत जल्दी विश्वास करने वाला बनाता है। तो ऐसी स्थिति में हाइपर एक्टिव नहीं होना है। जिस सामने कोई आपको अपॉर्चुनिटी दिखी और आप उस पर इन्वेस्टमेंट करने बैठ जाएं या आपको बहुत ज़्यादा सब्ज बाग दिखाई देगा, अब तो इससे वारे न्यारे हो जाएंगे, इससे बचने की सलाह दे रहा हूं। क्योंकि वृश्चिक राशि का चंद्रमा और साथ में केतु है, तो केतु क्या करता है, इमीडिएट रिएक्शन करने के लिए फेमस है। मान सम्मान और अपनी प्रतिष्ठा को बचाने की ज़रूरत भी पड़ेगी, इसलिए जहां पर भी जाएं, जिससे भी बात करें, सामने वाले की इंसल्ट नहीं करें और ना ही गॉसिप में उलझें। यदि आप किसी की बुराई कर रहे हैं, इसका मतलब यही है कि आप जो सामने वाले के साथ में बात कर रहे हैं उसकी भी आज नहीं तो कल बुराई करने बैठ जाएंगे। तो आप अपनी जो स्ट्रेंथ है या जो अपनी रेंज है उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, उसको नेगेटिव बना रहे हैं, अपनी इमेज को ख़राब मत कीजिए। और हमेशा ध्यान रखिए कि दूसरे की प्रशंसा करके आप ज़्यादा अच्छा काम कर सकते हैं। आंखों की कोई समस्या हो सकती है, इरिटेशन हो सकता है, आंख लाल हो सकती है, या फिर अनचाहे खर्च आज आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर सकते हैं। राशि से सेकंड चंद्रमा जब भी हो, इन्वेस्टमेंट से ज़रूर बचना चाहिए, और क्योंकि ये चंद्रमा व्यक्ति को पाप कार्यों की ओर, लालच की ओर, दुर्भावना की ओर खींचता है, अट्रैक्ट करता है और अल्टीमेटली नुकसान होता है। व्यस्त आज बहुत ज़्यादा रहेंगे और थकान भी रहेगी। खानदान वालों के साथ में ज़रूर आपके संबंध और अच्छे डेवलप हो सकते हैं, या आज के दिन कुछ न कुछ अच्छे मेहमान आने से घर का वातावरण बहुत अच्छा हो सकता है, खुशनुमा हो सकता है। आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाएगा क्योंकि भाग्य का अधिपति होकर के लग्न से अर्थात राशि से संबंध रख रहा है, जीवन से संबंध रख रहा है। एक त्रिकोण का अधिपति दूसरे त्रिकोण में या केंद्र में मानिए राजयोग की स्थिति है। राशि से सिक्स्थ हाउस में मंगल बहुत शुभ माना जाता है। राशि से थर्ड हाउस में शनि बहुत शुभ है। साथ ही साथ जो भी दूसरे पांच ग्रह एक साथ में राशि से पंचम भाव में है और आने वाले समय में चंद्रमा भी राशि से थर्ड हाउस में चला जाएगा, तो एक साथ में छह ग्रह इकट्ठे हो जाएंगे, जो कि मैंने एक एपिसोड बनाया स्पेशली कि छह ग्रह की युति बासठ वर्ष के बाद में हो रही है, उसको जरूर देखिएगा ताकि आपको भी कुछ एहसास हो जाए कि क्या कुछ होने वाला है। क्योंकि जब जब ऐसी युति हुई है कुछ न कुछ नेगेटिव हुआ है।
नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का सात और अष्टक वर्ग में 46 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। ऐसी स्थिति में भाग्य का साथ मिलेगा, बहुत अच्छे संयोग उपस्थित होंगे, बहुत अच्छी कंफर्टेबल कंडीशंस होगी और उससे आपको गेन, एप्रिसिएशन, अचीवमेंट, प्रोग्रेस, सम्मान, ये सब कुछ मिल सकता है। जिसके आप अधिकारी हैं वो आपको मिल करके रहेगा। जो आज यात्रा पर है उनकी यात्रा शुभ होगी, आदर सत्कार मिलेगा। जो अपनी हेल्थ के लिए या अच्छी हेल्थ के लिए प्रयास रहते हैं उनको रोगों से मुक्ति मिलेगी और स्ट्रेंथ बढ़ेगी, एनर्जी लेवल बढ़ेगा। आज का दिन आनंद का दिन है, सभी प्रकार के सांसारिक सुख भोगने का दिन है और बहुत अच्छी नींद का भी दिन है, अतः शुभ फल आज के दिन आपको ज़्यादा मिलेंगे। आज का लकी कलर है नेवी ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा शुभ फल तो नहीं देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% आपका बचाव करेगा, 33% फिर भी आपको दुख भोगना ही पड़ेगा। ऐसी स्थिति में आज एक्सपेंसेस ज़्यादा हो सकते हैं, खर्च ज़्यादा हो सकते हैं, जहां ज़रूरत नहीं है वहां खर्च कर सकते हैं, फालतू खर्च कर सकते हैं, दिखावे के लिए खर्च कर सकते हैं, और या फिर एकदम सही गाड़ी चल रही थी और अचानक से उसमें कोई प्रॉब्लम आ गई और जब आपने किसी मिस्त्री को दिखाया, कोई मैकेनिक को दिखाया तो उसने बहुत बड़ा खर्चा बता दिया, तो ऐसी स्थिति में आप बहुत ज़्यादा दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं कि एकदम सही चलती हुई गाड़ी में कैसे प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में दो दिन रुक जाइए, उसके बाद में किसी और मैकेनिक से ट्राई कीजिए, हो सकता है आपको कोई अल्टरनेट नज़र आ जाए या वो प्रॉब्लम है उसका कोई और रास्ता निकल जाए। बारहवां चंद्रमा चोट या दुर्घटना का सामना करा सकता है, परेशानी दे सकता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ सकता है, डिप्रेसिव थॉट आ सकते हैं, नेगेटिव चीज़ें सोच सोच करके खुद नेगेटिव हो सकते हैं। और हमेशा कोई भी कुंडली के अंदर अगर चंद्रमा नीच राशि का है या चंद्रमा उनका वीक है या चंद्रमा पाप ग्रहों के बीच में है और जब भी वृश्चिक राशि का चंद्रमा आ जाएगा तब ऐसी स्थिति में वो व्यक्ति ज़्यादा डिप्रेसिव हो जाएगा, ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएगा। और यदि आपके आसपास में भी कोई, आपके घर में भी कोई ऐसा व्यक्ति है जो आज की तारीख में डिप्रेशन में है, इस समय वृश्चिक राशि के चंद्रमा में बहुत ज़्यादा उस पर ध्यान रखना जरूरी है। बारहवां चंद्रमा जब भी होता है अपसेट बहुत जल्दी होते हैं, संबंधियों से विवाद भी होते हैं और जो व्यापारी लोग हैं वो गलतफहमी का शिकार होकर के नुकसान उठा सकते हैं। जो आज यात्रा करना चाहते हैं उनकी यात्रा सफल नहीं होगी या फिर व्यर्थ में ही यात्रा ऐसे ही चले जाएगी, उद्देश्यहीन यात्रा आप कर सकते हैं। मन में आया आप निकल गए, लेकिन आगे जाकर के ना तो वो आदमी मिला ना वो काम हुआ, सिर्फ आपका पेट्रोल फूक गया या डीजल फूक गया, टाइम भी ऐसे ही वेस्ट हो गया। तो ध्यान रखिए, समय कीमती है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर वन।
आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये बहुत ज़्यादा शुभ है, सुखद है, गेन वाला है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का साथ ये भी शुभ है। अष्टक वर्ग में 29 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना रहा है। ऐसी स्थिति में लगभग सारे प्रयास जो भी आज अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए करेंगे, कोई कामकाज रुके हुए हैं उनके लिए करेंगे, किसी की सपोर्ट के लिए करेंगे, किसी की सहायता के लिए करेंगे, ऐसी स्थिति में सारे प्रयास सफल होंगे। और आज आज के युग का धर्म है पैसा। ऐसी स्थिति में जो व्यक्ति पैसा कमाने के लिए, फाइनेंशियल गेन के लिए ट्राई करेंगे वो ज़्यादा सक्सेसफुल रहेंगे, या फिर आपका पैसा कहीं बकाया है उसके लिए ट्राई करिए। तो आज सुबह सुबह ही पहुंच जाइए उसके घर पर या उसकी शॉप पर, आपको ऐसा नहीं होगा कि खाली आता है, कुछ ना कुछ तो हासिल होगा ही होगा। जो बिजनेसमैन है उनके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा बेटर है। शनिवार के दिन, रविवार के दिन ज़्यादातर लोगों को, जॉब वालों को छुट्टी होती है, लेकिन बिजनेसमैन के लिए तीन सौ पैंसठ दिन ही काम का होता है और प्रोफेशनल लोगों के लिए भी तीन सौ पैंसठ दिन काम का होता है। और मुझसे कोई पूछे तो मैं सैटरडे संडे को ज़्यादा काम करता हूँ, क्योंकि लोग छुट्टी पर रहते हैं, वो ज़्यादा अप्रोच करते हैं और ज़्यादातर हमारा शेड्यूल भी सैटरडे संडे होता है या छुट्टी के दिनों में होता है। तो इस समय जो आपकी जिज्ञासा है वो पूर्ति हो सकती है। जो आप सीखना चाहते हैं उसके लिए कोई ना कोई राहत आपको मिल सकती है, कोई ना कोई रास्ता आपको मिल सकता है, लाइफ स्टाइल में इंप्रूवमेंट आ सकता है। और साथ ही साथ जो हार्ट पेशेंट है उनको रिलैक्स महसूस हो सकता है, चाहे कोई सही दवाई मिलने से, सही गाइडेंस मिलने से या सही ढंग से अपनी लाइफ स्टाइल को अपनाने से। इस समय काल में स्टूडेंट के लिए समय बहुत ही ज़्यादा बेटर है। तो जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर होने के लिए, लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, जो चीज़ खो गई थी उसको वापस पाने के लिए आज का दिन आपके लिए सही है। और साथ ही साथ जिन लोगों की कोई इंक्वायरी हो रही हो, चाहे वो जुडिशरी मैटर में, न्यायिक मामलों में, पुलिस में, कहीं पर भी, तो आज का दिन फिर भी आपके लिए बेटर है। यदि आज के दिन आपको बुलाया जाता है तो कोई बात नहीं, बेहिचक चले जाइए। लाइफ स्टाइल में इंप्रूवमेंट आएगा, सुख वाली स्थिति होगी और साथ ही साथ आज आपकी पर्सनल लाइफ में भी इंप्रूवमेंट नजर आएगा, अच्छे इमोशंस डेवलप होंगे। आज का लकी कलर है ऑरेंज कलर और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में, आपकी राशि से प्रोफेशन भाव में, कर्म भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ फल देगा। राशि से थर्ड हाउस में मंगल विराजमान है। ऐसी स्थिति में मंगल भी आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर है। और राशि से थर्ड स्थान में चाहे मंगल हो, सूर्य हो, राहु हो, केतु हो, शनि हो, जो भी पापी ग्रह हैं, जो भी क्रूर ग्रह हैं और स्पेशली जो गर्म ग्रह हैं, वो हमेशा यहाँ पर शुभ फल देते हैं।
नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 23 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देते हैं। ऐसी स्थिति में नए कामों में डेयरिंग या कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आपके कैरियर में, आपके बिजनेस में, आपके प्रोफेशन में आपको इंप्रूवमेंट नजर आएगा या आपका डीप इंटरेस्ट हो जाएगा। कुछ न कुछ नए ढंग से आप नई स्टाइल से कामकाज को करके और ज़्यादा फायदा कमाना चाहते हैं और ज़्यादा अपने आप को स्प्रेड करना चाहते हैं, वो स्थिति सही रहेगी। जो भी आपका कैरियर है, जो भी आपकी लाइन ऑफ एक्टिविटी है, उसमें आपको सक्सेस मिलेगी, उसमें आपको आगे बढ़ने के रास्ते मिलेंगे। और जिनके पास में जॉब नहीं है उनको आज जरूर ट्राई करना चाहिए और हो सकता है तो अपने आप को और डेवलपमेंट करने के लिए ट्राई कीजिए। जॉब जरूरी नहीं है, हर व्यक्ति जॉब के बारे में ही सोचेगा तो बिजनेस कौन करेगा। तो आपको अपने काम के बारे में अपने लिए सोचना चाहिए। छोटे से छोटे लेवल पर भी यदि आप काम करेंगे तो कहीं न कहीं पहुंच ही जाएंगे। आज अधिकारों में वृद्धि हो सकती है। आज का दिन खुशी का है, आनंद का है, संतुष्टि का है, सम्मान का है और कॉन्फिडेंस में इंप्रूवमेंट का है। हो सकता है कहीं से कोई गिफ्ट मिल जाए या नौकरी भी एक प्रकार से गिफ्ट के रूप में मिल जाए। ट्राई तो कीजिए। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है। यह चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने वाला माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का साथ मिल रहा है जो बहुत शुभ है। अष्टक वर्ग में 25 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 75% पॉजिटिव और 25% वीकनेस देता है। ऐसी स्थिति में आज आप जो भी कुछ काम करेंगे, आपके सीनियर, आपके सुपरवाइजर या आपके पेरेंट्स, आपके बड़े भाई आपको सपोर्ट करेंगे, एक प्रकार से आपको आइडेंटिफाइड करेंगे आप काम के आदमी हो। और जो लोग जॉब में हैं, जो लोग कोई फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, शोरूम में काम कर रहे हैं, ऐसी स्थिति में आप स्पेशली टेक्निकल वाले लोग, टेक्निकल फील्ड वाले लोग ज़्यादा सक्सेसफुल रहेंगे, ज़्यादा कंफर्टेबल होते हुए कामकाज करेंगे, या आज आपको ओवर टाइम मिल सकता है, आपकी एक और शिफ्ट आपको ऐसे मिल सकती है, उसका फ़ायदा आपको मिलेगा। बिजनेसमैन लोगों को आज के दिन सावधान रहते हुए अपना कामकाज आगे बढ़ाना है, लेकिन कामकाज आपके लिए व्यस्तता वाला रहेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, लेकिन बीच-बीच में नुकसान की संभावनाएं भी रहेगी लापरवाही के कारण और या फिर सिंपल वे में घाई घाई के कारण कि अगर आप भीड़ ज़्यादा देखते हैं, लोग ज़्यादा हैं, तो आप भी स्पीड में आ जाते हैं और ऐसे में हिसाब किताब में गड़बड़ हो सकती है। ध्यान नहीं देने से लापरवाही के कारण नुकसान हो सकता है। मानसिक उलझन या मानसिक परेशानियां भी रहेंगी, एक्सपेंसेस ज़्यादा होंगे और वो एक्सपेंसेस दान धर्म पर हो सकते हैं, जिसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन आज का दिन भाग्य का सपोर्ट आपको मिलेगा, भाग्य का साथ आपको मिलेगा, दिमाग बहुत तेज स्पीड से काम करेगा और नए नए आइडिया से आज आप कुछ एक्स्ट्रा कमा पाएंगे। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की, विशेष जानकारी की कि देवी देवताओं का शारीरिक रंग कौन सा होता है।
धरती पर पहले शुद्ध रूप से चार वर्णों के लोग रहते थे और प्राचीन काल में श्वेत, रक्त, पीत और कृष्ण रंग के मनुष्यों की संख्या अधिक रही है और आज भी है। और इन्हें ही गौर वर्ण, लाल वर्ण, पीला वर्ण अर्थात गेहुआ और काला रंग कहा जाता है। लेकिन क्या कभी किसी ने नीले या श्याम वर्ण के लोगों को देखा है? माना जाता है कि प्राचीन काल में नील वर्ण की भी एक जाति रहती थी और आज भी बहुत से लोगों की आंखें नीली क्यों और किस तरह हो जाती है? क्या सचमुच ही प्राचीन काल में नीले रंग के भी लोग रहते थे? अनंत का प्रतीक नीला रंग आत्मा का मूल रंग माना जाता है। कहते हैं कि जब कोई जल ज्यादा गहराई लिए हुए हो तो वह नीला ही दिखाई देने लगता है। नील वर्ण विशाल व्यापकता और अनंतता का द्योतक है, अर्थात रिप्रेजेंट करता है। अगाध आकाश का रंग नीला है, वैसे ही अनंत महासागर का रंग भी नीला है। कुछ विद्वान तर्क देते हैं कि राम के नीले वर्ण और कृष्ण के काले रंग के पीछे एक दार्शनिक रहस्य है। भगवानों का यह रंग उनके व्यक्तित्व को दर्शाता है। दरअसल इसके पीछे भाव है कि भगवान का व्यक्तित्व अनंत है, उनकी कोई सीमा नहीं है और वह सीमा से परे हैं। ब्रह्मा, ब्रह्म और सरस्वती का रंग श्वेत बताया गया है। विष्णु भगवान, उनका रंग नीला और माता लक्ष्मी का रंग स्वर्ण के समान है। शिव का रंग श्याम और माता पार्वती का रंग गोरा बताया जाता है। श्री राम, कुछ ग्रंथों के अनुसार भगवान श्री राम भी नील वर्ण के थे, इसलिए उन्हें नीलांबुज, मेघवर्ण, नीलमणि, गगन सदस्य, ये सब उपमाएं दी जाती है। क्या वाकई भगवान राम नीले रंग के थे? किसी इंसान का रंग नीला कैसे हो सकता है? श्री कृष्ण भगवान को भी नील वर्ण का माना जाता था। उनके नीले रंग को श्याम वर्ण कहते थे। श्याम अर्थात कुछ कुछ काला और कुछ कुछ नीला। दरअसल उनकी त्वचा का रंग मेघ श्यामल था, अर्थात काला, नीला और सफेद मिश्रित रंग। श्याम वर्ण के होने के कारण कुछ कवियों ने उनको काला रंग का मान लिया। माँ दुर्गा, दुर्गासुर का वध करने के कारण आद्य शक्ति को दुर्गा कहा गया और काजल के समान देह, नील कमल के समान विशाल नेत्रों से युक्त दस भुजाओं वाली देवी ने स्वयं प्रकट होकर के देवताओं की रक्षा की थी। तो इस प्रकार से एक छोटी सी इंफॉर्मेशन है जो मुझे लगा कि मैं आप तक पहुंचाऊं, ताकि आपको भी ध्यान रहे कि किस ढंग से हमारा जो रंग है, हमारा शरीर का जो रंग है, इतना महत्वपूर्ण रखता है और देवी देवताओं का रंग किस ढंग से महत्वपूर्ण था।
ये तो था आज का दैनिक राशिफल और आज की विशेष जानकारी। लेकिन यदि आप अपनी जन्म कुंडली को दिखवाना चाहते हैं, विश्लेषण करना चाहते हैं, अपनी समस्याओं के बारे में जानना चाहते हैं, क्यों समस्याएं हैं और उनका समापन कब होने वाला है, उनके लिए क्या उपचार करें ताकि कुछ राहत मिल पाए, ये समस्याएं कब तक हैं या नेगेटिव टाइम पीरियड है वो आपका कब तक परेशान करेगा, कब तक आपको दुख देगा, जो बिजनेस में प्रॉब्लम है वो कब तक रहेगी या क्या बिजनेस में स्विच ओवर किया जा सकता है, कुछ और जोड़ा जा सकता है या चेंज किया जा सकता है, नौकरी छूट गई है तो वापस नौकरी कब मिलने वाली है, कब तक इंतजार करना पड़ेगा या फिर वैसे ही सेक्रीफाइस कब तक करना पड़ेगा। चाहे वो आपके विवाह की समस्या हो, संतान की समस्या हो, बिजनेस की समस्या हो या फिर आपकी अपनी कोई पर्सनल प्रॉब्लम हो, आपकी जन्म कुंडली के अनुसार वो समय, वो कारण और यदि कारण है तो उसका कोई न कोई निवारण भी होगा। तो, तो यदि आपको कारण पता चलेगा तभी तो आप निवारण करेंगे। जब तक रोग का पता ही नहीं है और रोग पता चल जाए, मान लो ध्यान पड़ गया, डॉक्टर ने बोल दिया आपको ब्लड कैंसर है और उसके बोल दिया आप तो भगवान के ऊपर है, ऐसा तो नहीं होगा। अगर ब्लड कैंसर है तो उसका कोई न कोई समाधान भी होगा, उसकी कोई न कोई थेरेपी भी होगी, तो उस थेरेपी भी जाना पड़ेगा, तभी तो जान बचेगी, और नहीं तो भगवान के भरोसे छोड़ सकते हैं। ठीक आप भी वही कर सकते हैं कि जब आपकी जन्म कुंडली सामने होगी तब उसके अनुसार क्या समस्याएं, क्या योग हैं और क्या नेगेटिविटी है या कौन सी दशा चल रही है, उसके अनुसार ही आप समाधान भी प्राप्त कर सकते हैं या सबसे बड़ी जानकारी आप समय को जान सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि आपकी जन्म कुंडली का विश्लेषण हो तो फिर स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क करना होगा। संपर्क करने पर जो भी फ़ोन उठाएंगे हमारी टीम के सदस्य, वो आपकी पूरी पूरी सहायता करेंगे, अपॉइंटमेंट बुक करने से लगा करके बात करवाने तक। तो ये था aaj ka rashifal, इसको यहीं समाप्त करते हैं और मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सुरक्षित रहें और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।